ब्रमान की द्यविव शक्तियों से भरपूर इन स्विच वर्ड का अपयोग इस तरह से किया जा सकता है। पहला विना लाइन वाले सफेद कागस के टुकडे पर अपनी इच्छा को पूरा करने वाले स्विच वर्ड को छाट कर नीली या काली स्याही वाले पैंसे लिखें इस इच्छा पूर्सी चिट को एक जगह रखकर इस पर पानी से भरा शीशे, स्टील या किसी भी धातों से बना गिलास रखें और उसे ढख्त दें, लगबख एक मिनट के बाद से दिन भर थोड़ी थोड़ी देर बाद एक गूंट भरके इसका पानी पीते रहें और पानी कम होने पर गिलास में और पानी डालते रहें, हर बार पानी पीते समय अपनी इच्छा को पूरा होते इस क्रिया में समस्या के अनुसाल कुछ घंटे, कुछ दिन या कुछ महिने भी लग सकते हैं, लेकिन विश्वास और दिर्ण निष्टे के साथ उपाय करते हैने से लाप अवश्य मिलता है, इच्छा पूरी होने पर वो चित जला दे और नई इच्छा के लिए नई चित बन आत पैल या किसी भी भाग पर चिपका दे, जो लोग बाय हास से काम करते हैं, वे अपनी दाई तरफ चिपकाएं, खराब होने पर दूसरी चित बनाएं और इच्छा पूरी होने पर चित जला दे, तीसरी विधी के अनुसार, स्विच वर्स को कागस की चित पर बनाकर आत को सोने पर इसका असर रात भर होता रहे, इन तीनो सुरक्षित और आसान तरीकों में से किसी एक विधी को, क्या दो विधी या जल्दी इच्छा प्राप्ट करने के लिए तीनो विधी हो का एक साथ इस्तिमाल किया जा सकता है, य़े किसी दूसरे विक्ती की हीलिंग या इच्छा पूर्ती के लिए switch words का इस्तेमाल करना है, तो एक आगस पर पहले उसका नाम लिखे, नाम के चारो तरफ बोल बंद घेरा यानि सर्कल बनाए, फिर switch word लिखे और उसके चारो तरफ बोल बंद घेरा बनाए, अब एंजल नमबर लिखे और उसके चारो तरफ बंद बोल घेरा बनाए, उस sheet पर पानी का गिलास रखकर उसे दिन भर बार बार एक एक घूट पानी पिलाते रहे, इसके अतिरिक उसके तक्ये के नीचे भी एक किट रख दे,